नवीन फ्लोरिन अगर breakout देगा तो वो सीधा ऊपर जाता है, अगर ब्रेकडाउन देगा तो वो सीधा नीचे जाता है। तो यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस काम आएगा। जब आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कौन सा स्टॉक breakout देता है तो सीधा ऊपर जाता है, ब्रेकडाउन देता है तो सीधा नीचे जाता है। जैसे O F S S breakout या ब्रेकडाउन देगा वो सीधा जाता है, कहीं उसका बीच में नखड़े नहीं है कि भैया मैं रुक के जाऊँगा ये वैसे जाऊँगा, बिल्कुल भी वैसा नहीं है। Same goes with the Alkem. तो जब भी कैंडलस्टिक पैटर्न की बात आती है तो सबसे पहला सवाल ये आता है कि सर ये जो पैटर्न है सबसे बेहतरीन कहाँ पर काम करता है। तो ये जो मॉर्निंग स्टार जो पैटर्न होता है वो सबसे अच्छा काम करता है सपोर्ट पर, और ये सपोर्ट। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे F&O Stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन एक काफ़ी अच्छा breakout देखने को मिला है, और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास MOTHERSON का, और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करेंगे कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 135 के आसपास, and right now it is trading around 200। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। एनीवेज अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन। अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस ट्रेंड लाइन पर ही फोकस करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, इसको टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव। अगेन प्राइस इसको टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव। अगेन इसको प्राइस टच करता है, kind of evening star and down side में काफ़ी अच्छा मूव। एंड आज के दिन हम इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो पहला रीजन है वो है ट्रेंड लाइन का breakout. अगर आप बात करेंगे पैटर्न की तो आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसे हम लोग कहते हैं inverted head and shoulder pattern. And आज के दिन हमें इसका भी breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन से स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है inverted head and shoulder pattern का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डेज के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो जब भी हम लोग वॉल्यूम और प्राइस को कंबाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको एक कंसेप्ट आना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि है कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 210 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है one ninety five rupees on closing basis. अगर बात करेंगे टारगेट की ओके, सो सबसे पहले ये फाइंड आउट करते हैं कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन 1999 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 208 के आसपास ही। दैट मीन्स कि हम लोग तब इंटर करेंगे इस स्टॉक में जब ये अपना ऑल टाइम हाई का ब्रेक करेगा। तो मतलब क्या हुआ कि जब ऑल टाइम हाई ब्रेक करेगा तब हम लोग अपनी एंट्री बनाएंगे। तो जब भी कोई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुँह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। मान लीजिए MOTHERSON के मेरे पास हंड्रेड शेयर्स हैं, स्टॉक जो है टेन परसेंट का मूव देता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है ICICIGI का, और ये रहा इसका चार्ट। तो लास्ट टाइम हमने इस वाले कॉन्ट्रैक्शन के ब्रेकआउट पर डिस्कस किया था अराउंड 2050 के आसपास, और इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया था। आप वहाँ पर ये वीडियो जाके देख सकते हैं। एनीवेज अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। और सेम तरह का जो पैटर्न है वो एस बी आई लाइफ में भी बना है, तो आप उस स्टॉक को चार्ट भी चेक कर सकते हैं। तो मेरे पास ऑप्शन था इस स्टॉक को डिस्कस करने का या उस स्टॉक को डिस्कस करने का, तो मैंने इसको डिस्कस किया बिकॉज यहाँ पर जो पैटर्न है वो काफ़ी अच्छे से बन रहे हैं विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम। बात करते हैं रीजन की, तो ये मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको बता दिया नॉलेज के लिए, जिससे क्या होगा कि कल के दिन आपको आसानी मिल सकती है। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आता है, इसको टच करता है, दो तीन दिन का कंसोलिडेशन, एक ब्रेकआउट अप साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जब प्राइस नीचे था तो सेम लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था, जब प्राइस इसके ऊपर है तो सेम लेवल एक सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आपको आना चाहिए कि अगर करेंट मार्केट प्राइस जो है किसी भी लेवल से अगर नीचे है तो वो लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जब प्राइस इस लेवल के नीचे था तो ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था, और जब करेंट मार्केट प्राइस किसी भी लेवल के अगर ऊपर होता है तो वो एक सपोर्ट की तरह एक्ट करता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब भी जो प्राइस इस लेवल के ऊपर है तो वो जो लेवल है एक सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। तो पहला रीजन से स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है सपोर्ट से रिवर्सल। अगर आप कैंडलस्टिक पैटर्न की बात करेंगे और अगर आप इन तीनों को अगर कंबाइन करते हैं तो इसने एक kind of morning star pattern बना रखा है। तो जब भी कैंडलस्टिक पैटर्न की बात आती है तो सबसे पहला सवाल ये आता है कि सर ये जो पैटर्न है सबसे बेहतरीन कहाँ पर काम करता है। तो ये जो मॉर्निंग स्टार जो पैटर्न होता है वो सबसे अच्छा काम करता है सपोर्ट पर, और ये सपोर्ट हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है और स्लैंटेड भी हो सकता है। Slanted I mean to say trend line. तो सेकंड रीजन है मॉर्निंग स्टार एट सपोर्ट। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 2150 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है two zero eight five rupees on closing basis.
हमारा फर्स्ट टारगेट है डबल टू फोर फाइव का, सेकेंड टारगेट है डबल टू एट फाइव का, एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है KOTAKBANK का। और ये रहा इसका चार्ट, हमने इसको सपोर्ट पर डिस्कस किया है। एक ऐसा स्टॉक जिसने पिछले चार पाँच सालों में कोई भी रिटर्न्स नहीं दिया है। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे अराउंड ट्वेंटी नाइनटीन के पास इसका जो प्राइस था वो अराउंड सेवनटीन हंड्रेड के आसपास है, right now it is trading around eighteen hundred. तो जिन लोगों ने इसमें इन्वेस्ट किया मतलब पिछले चार पाँच सालों में उनको कोई भी खास रिटर्न देखने को नहीं मिला। तो यही डिफरेंस होता है कंसेप्ट में, जैसे कि एक होता है बाई एंड होल्ड का कंसेप्ट और एक होता है मतलब आप Swing Trading कर रहे हो या breakout ट्रेडिंग कर रहे हो। तो बेसिकली क्या होता है कि बाई एंड होल्ड के कंसेप्ट में क्या होता है कि आपको कंसोलिडेशन फेज को मतलब झेलना पड़ता है, but in case of breakout और Swing Trading आप उस फेज को हटा देते हो, आप वैसे ही स्टॉक में इंटर करते हो जहां पर मूवमेंट आ रहा है। तो इसलिए जो breakout और जो Swing Trading के जो रिटर्न्स होते हैं वो काफ़ी बेहतरीन होते हैं। अगर आप देखोगे यूट्यूब पर कई सारे ऐसे चैनल हैं जहां पर यूएस के मतलब ट्रेडर्स आगे बताते हैं, तो most of them are swing traders. बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है, क्योंकि जो Swing Trading में क्या है ना कि वो आप कंसोलिडेशन वाला फेज को अवॉइड कर देते हो, आप वैसे ही स्टॉक में इंटर कर रहे हो जहां पर मूवमेंट है। तो डाउन साइड गया तो दस से पंद्रह परसेंट का लॉस, लेकिन अगर अप साइड गया तो वो हंड्रेड परसेंट का भी रिटर्न देखने को मिल सकता है। बिकॉज अगर आप यहाँ पर चार्ट में देखें तो पिछले पाँच साल में कोई भी रिटर्न्स नहीं है। Within the same period there are many stock who gives three hundred percent return, four hundred percent return, five hundred percent return. तो जिन लोगों ने वहां पर कैपिटल लगाया उनको काफ़ी अच्छा रिटर्न्स देखने को मिला होगा। रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं कि आज हमने इसको स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है। सिंपल सा सप्लाई जोन और you can also say that resistance. तो अभी सिर्फ और सिर्फ आप इस जोन को ध्यान से देखिएगा कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता है जब भी प्राइस इसके पास आता है। प्राइस एक ब्रेकडाउन यहाँ से नीचे आता है, इसको टच करता है, डाउन साइड में अगेन एक अच्छा मूव, अगेन प्राइस इसको टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइस इसको टच करता है, गैप डाउन, डाउन साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव, अगेन प्राइस इसके पास आता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव, और अभी जो प्राइस है एग्जैक्टली सेम लेवल पर ट्रेड कर रहा है। तो अभी जो ये स्टॉक है वो रेजिस्टेंस पर ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अगर आप इन दोनों अगर कैंडल को अगर कंबाइन कर देते हैं तो एक इसने काइंड ऑफ बीरिश इंगल्फिंग बना रखा है। दैट मीन्स कि एक यहाँ से डाउन साइड में मूव देखने को मिल सकता है। तो देखिए जब भी बीरिश इंगल्फिंग अगर रेजिस्टेंस के पास बनता है तो वो ये दर्शाता है कि प्राइस यहाँ से नीचे जा सकता है। लेकिन अगर आपको बाय करना है देन आपके लिए लेवल है वन एट सेवन फाइव के ऊपर। अगर वन एट सेवन फाइव के अगर ऊपर जाता है तो आपको एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है और आपका स्टॉप लॉस होगा उस केस में वन एट फोर फाइव का। अगर बात करेंगे सेलिंग की, तो अगर ये स्टॉक 1825 के अगर नीचे जाता है तो हमें अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। हमारा स्टॉप लॉस होगा 1865 रुपीज ऑन क्लोजिंग बेसिस। हमारा फर्स्ट टारगेट है 1785 का, सेकंड टारगेट है 1745 का एंड थर्ड टारगेट है बस 1720 का। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है AARTIIND का, केमिकल सेक्टर का एक स्टॉक। तो आप यहाँ पर देखेंगे हमने इस वाले breakout पर डिस्कस किया, यहाँ से काफ़ी अच्छा रिटर्न्स, हमने इस वाले breakout पर डिस्कस किया, यहाँ पर हमें हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया होगा। तो इसलिए मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि सारे ब्रेकआउट्स और जो एक कंसेप्ट है मार्केट में 100% एक्यूरेसी गारंटेड रिटर्न्स, तो ऐसा नहीं होता। कई बार आपको काफ़ी बेहतरीन रिटर्न्स देखने को मिलेंगे, कई बार आपके स्टॉप लॉसेस भी हिट होंगे। बट आपको क्या करना है, मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा मतलब आपको जो भी मतलब यूज करते हैं कि जहां पर आपको most of the time profit देखने को मिले एंड सम टाइम आपको लॉस देखने को मिले। So this is the part of trading. हमेशा आपके टारगेट हिट नहीं होंगे, कभी-कभी आपके स्टॉप लॉसेस भी हिट होंगे। So you have to accept that, ठीक है। एनीवेज बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन अराउंड 565 के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस लाइन पर फोकस करना है प्राइस किस तरह से बिहेव करता है। प्राइस यहाँ पर एक ब्रेकडाउन देता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइस इसको अगेन टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव, अगेन प्राइस इसके पास आता है, टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव, प्राइस इसके पास आता है, कंसोलिडेशन, breakout, अप साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव, प्राइस इसको टच करता है, अप साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव। और आज के दिन प्राइस ने इसका एक ब्रेकडाउन दिया है। तो ब्रेकडाउन से पहले आप देखिए कि क्या हुआ था। ब्रेकडाउन से पहले कंसोलिडेशन हुआ था। तो जब भी कंसोलिडेट करता है तो वहाँ पर पोजीशंस बिल्ड होते हैं और यहाँ पर हमारे लिए भी काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है कि ह-, क्योंकि हम लोग स्टॉप लॉस जस्ट इसके ऊपर ही रखते हैं। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है सपोर्ट का ब्रेकडाउन। और अगर आप बात करेंगे केमिकल सेक्टर की तो आज केमिकल सेक्टर डाउन था। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होता है कि जब केमिकल सेक्टर डाउन है तो आप कौन से स्टॉक में ट्रेड करना चाह रहे हैं। तो देखिए केमिकल सेक्टर में कुछ स्टॉक ऐसे हैं जो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, जैसे कि हो गया नवीन फ्लोरीन। नवीन फ्लोरीन अगर breakout देगा तो वो सीधा ऊपर जाता है, अगर ब्रेकडाउन देगा तो वो सीधा नीचे जाता है। तो यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस काम आएगा। जब आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कौन सा स्टॉक breakout देता है तो सीधा ऊपर जाता है, ब्रेकडाउन देता है तो सीधा नीचे जाता है। जैसे O F S S breakout या ब्रेकडाउन देगा वो सीधा जाता है, कहीं उसका बीच में नखड़े नहीं है कि भैया मैं रुक के जाऊंगा ये वैसे जाऊंगा, बिल्कुल भी वैसा नहीं है। Same goes with the Alkem. तो ये सारी चीज़ें आपको पास आएंगी एक्सपीरियंस के साथ। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन था वो था सपोर्ट का ब्रेकडाउन। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 550 के अगर नीचे जाता है तो हमें अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग हाई जो कि आ रहा है 580 रुपीज ऑन क्लोजिंग बेसिस।
फर्स्ट टारगेट है 535 का, सेकेंड टारगेट है 515 का एंड थर्ड टारगेट है बस 490 का। अब आइए डिस्कस करते हैं इसका last stock, again chemical sector का एक स्टॉक ATUL. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब स्टॉक ने रिवर्सल दिया था तो हमने इसको काफ़ी बार डिस्कस किया था। लास्ट टाइम डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 6800 के आसपास और इसने हाई लगा था अराउंड 8145 का। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। एनीवेज रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं और एक सिंपल सा रेक्टेंगल। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक है एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा है और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। और अभी हमें इसका कोई भी ब्रेकडाउन देखने को नहीं मिला है। मैंने इसको इसलिए सेलेक्ट किया है कि क्योंकि आप इसको वॉच लिस्ट में रख सकते हैं क्योंकि केमिकल सेक्टर डाउन है और ये स्टॉक अपने सपोर्ट पर है। उतना ही नहीं, आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपेरिजन में ज़्यादा है। That means कि अगर एक कल यहाँ पर ब्रेकडाउन अगर आता है तो आपको डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 7500 के अगर नीचे जाता है तो हमको अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस का प्रीवियस स्विंग हाई जो कह रहा है seven eight five zero rupees on closing basis. हमारा फर्स्ट टारगेट है 7280 का, सेकंड टारगेट है 6985 का एंड थर्ड टारगेट है हमारा 6555 का। तो I hope आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.